Everyone, welcome back to my channel. तो दोस्तों स्वागत है आप सबका हमारे चैनल पर, जहां हम बातें करते हैं फैशन, ब्यूटी, लाइफ़स्टाइल, पूजा पाठ से जुड़े हुए ऑल इन टॉपिक पर, और मैं आपके साथ शेयर करती हूं अपनी लाइफ का एक्सपीरियंस। तो फ्रेंड्स, जय श्री कृष्णा, राधे राधे। कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सभी लोग अच्छे होंगे। मैं भी ठीक हूँ। और आज जो है वो मैं आपको मोक्षदा एकादशी के बारे में जो है शुभ मुहूर्त बताऊंगी। पूजा की विधि मैं पहले बता चुकी हूँ, उसको मैं कम्युनिटी टैब में शेयर कर दूंगी, साथ में लिंक इसी वीडियो में दे दूंगी। तो इसमें कुछ महत्वपूर्ण चीज़ें मैं बता देती हूँ और एकादशी कब प्रारंभ हो रही है, कब समाप्त हो रही है, वो भी बता दूंगी। कोशिश करूँगी कथा भी सुना दूँ, चूँकि गला बहुत अच्छा नहीं है तो बहुत ज़्यादा बातें की नहीं जा सकती। तो जो मोक्षदा एकादशी है वो मार्गशीर्ष मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी को कहते हैं। तो जो मार्गशीर्ष मास का शुक्ल पक्ष होता है उसमें आती है ये एकादशी। एकादशी तिथि कब प्रारंभ हो रही है? <clears throat> तो एकादशी तिथि प्रारंभ हो रही है 24 दिसंबर की रात को ग्यारह बजकर सत्रह मिनट पर। दिन रहेगा गुरुवार। एकादशी तिथि समाप्त कब हो रही है? तो एकादशी तिथि समाप्त हो रही है 25 दिसंबर को देर रात एक बजकर चौवन मिनट पर। दिन रहेगा शुक्रवार और सुबह में आठ बजे तक आप अपने व्रत का पारण कर सकते हैं। ठीक है, तो हम एकादशी कब मना रहे हैं, बहुत सारे लोगों को मैं क्लियर कर देती हूँ। देखिए, दो चीज़ें हैं, अंग्रेजी कैलेंडर तारीखों के हिसाब से चलता है, हिंदी कैलेंडर तिथि के हिसाब से चलता है। तो हम जो है वो एकादशी 25 दिसंबर को मनाएंगे। ठीक है, इस दिन गीता जयंती भी होती है, तो वो मैं आपको अलग सेपरेट वीडियो बना दूंगी। इसमें मैंने आपको मोक्षदा एकादशी के बारे में बताया है। तो ये एकादशी आपके पितरों को मोक्ष की प्राप्ति करवाती है। इस एकादशी का व्रत करने से आपके अगर पितृ हैं, किसी कारणवश आप उनका पूरा क्रियाक्रम नहीं कर पाए हैं, कोई चीज़ रह गई है, तो उन्हें मोक्ष की प्राप्ति होती है। आपको बहुत सारे ऐसे लाभ मिलते हैं जिनकी कल्पना भी नहीं की जा सकती है। इस दिन भगवान श्री कृष्ण ने युधिष्ठिर को गीता का ज्ञान भी दिया था, इसीलिए हम इस दिन गीता जयंती भी मनाते हैं। तो युधिष्ठिर बोले, मैं आपको कथा सुना देती हूँ। <clears throat> युधिष्ठिर बोले, हे भगवान कृष्ण, अब आप मुझे 26 एकादशियों का नाम, व्रत की विधि बताइए तथा किस देवता का पूजन करना चाहिए यह भी कहिए। भगवान जी बोले, मार्गशीर्ष मास शुक्ल पक्ष की एकादशी का नाम मोक्षदा है। यथा नाम तथा गुण अर्थात मोक्ष देने वाला व्रत है। बारह मासों में से मार्गशीर्ष के उत, को उत्तम मानता हूँ। यह गीता में अर्जुन से यह <clears throat> कह चुका हूँ।
इससे कृष्ण पक्ष की एकादशी से प्रेम उत्पन्न होता है और शुक्ल पक्ष का व्रत मोक्ष का दाता है। इस व्रत में दामोदर भगवान का पूजन करना चाहिए, तो आप भगवान दामोदर श्री कृष्ण का पूजन कर सकते हैं। आज व्रतधारियों को भगवान से मेरी उखल वंदन लीला का श्रवण करना योग्य है। आप मोक्षदा एकादशी की पौराणिक कथा सुनाता हूँ। प्राचीन <clears throat> गोकुल नगर में विखास वैखनाश नाम का राजा धर्मात्मा और भगत था। उसने रात्रि को स्वप्न में अपने पूज्य पिता को नरक भोगते हुए देखा। प्रातःकाल ज्योतिषी वेद पाठी ब्राह्मणों से पूछने लगा कि मेरे पिता का उद्धार कैसे होगा। ब्राह्मण बोले, यहाँ समीप में पर्वत ऋषि का आश्रम है, उसकी शरणगत से आपके पिता शीघ्र ही स्वर्ग को चले जाएंगे। राजा पर्वत मुनि की शरण में गए, दंडवत करके कहने लगा, मुझे रात्रि को स्वप्न में पिता का दर्शन हुआ, यह <clears throat> बेचारे यमदूतों को हाथ से दंड पा रहे हैं। आप अपने योग बल से बतलाइए, उनकी मुक्ति किस साधना से शीघ्र होगी। मुनि ने विचार कर कहा कि और धर्म कर्म सब देरी से फल देने वाले हैं, शीघ्र वरदाता तो केवल शंकर जी प्रसिद्ध हैं, परंतु उनको प्रसन्न करने में देर अवश्य लग जाएगी, परंतु तब तक तेरे पिता की दुर्गत हो जाएगी। इस कारण सबसे सुगम और शीघ्र फलदाता मोक्षदा एकादशी का व्रत है। उसे विधि संयुक्त परिवार सहित करके पिता को संकल्प कर दो, निश्चय ही उनकी मुक्ति होगी। राजा ने कुटुंब सहित मोक्षदा एकादशी का व्रत करके फल पिता को अर्पण कर दिया। उसके प्रभाव से वह स्वर्ग को चले गए। जाते हुए पुत्र से बोले, अब मैं परम धाम को जा रहा हूँ। श्रद्धा भक्ति से जो मोक्षदा एकादशी का महात्म्य सुनता है, सुनाता है, उसे वाजपेयी यज्ञ का फल प्राप्त होता है। इस दिन फलहार बिलपत्र का सागर लेना चाहिए। व्रत में दूध, फल, सिंघाड़े के आटे का पदार्थ ले सकते हैं। तो दोस्तों, ये कथा थी जो मैंने आपको सुना दी। एकादशी के व्रत का जो पालन है उसे हम दसवीं तिथि से ही करते हैं। तो आपकी जो एकादशी का व्रत है उसके नियमों का पालन हम दसवीं से ही शुरू करते हैं। तो उस दिन सात्विक आहार लेना, बहुत चाट चटोरी ना खाना, ब्रह्मचर्य का पालन करना, इस तरीके की चीज़ों का पालन हम दसवीं तिथि की शाम को ही शुरू कर देते हैं। एकादशी का व्रत करके अगले दिन व्रत का पारण करके दान प्रसाद पंडित जी को दे के गौ माता का भोग निकाल के हम अपने व्रत का पारण करते हैं। पारण करने की विधि सीधी सी सेम है। आपको अपने हाथ में तुलसी का पत्ता लेना है, इलायची दाने लेने हैं, गायत्री मंत्र का जप करना है और जबान पर रख के पानी से निगल लेना है। तुलसी का पत्ता चबाया नहीं जाता, मैंने बहुत बार बताया है। दो कारण है। <clears throat> हिंदू शास्त्र कहता है कि तुलसी का पत्ता वो हमारी माता है, हम उन्हें पूजते हैं, इसलिए उन्हें चबाना नहीं चाहिए। साइंस ये कहता है कि तुलसी बहुत ठंडी होती है तो आपके मसूड़ों को डैमेज कर सकती हैं। तो मैंने सब कुछ आशा करती हूँ इस वीडियो में बताया है और आपको मोक्षदा एकादशी का ये वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। अगर आपके पितृ वगैरह हैं तो ज़रूर करें, हमारी उनके प्रति कुछ जिम्मेदारियाँ हैं उन्हें ज़रूर पूरा किया करें। और अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। अगर नए हैं तो वीडियो को लाइक भी कर दीजिए, वीडियो को शेयर भी कर दीजिए। आप हमें इंस्टाग्राम पे ज्वाइन भी कर सकते हैं। मैं मिलती हूँ आपसे विद अ न्यू वीडियो। तब तक के लिए जय श्री कृष्णा, राधे राधे, बाय बाय दोस्तों, बाय बाय।